तो हेलो फ्रेंड्स आजकल मेरी वीडियो नहीं आ रही थी मैंने सोचा था कि में रोज इक वीडियो डालूंगी दिवाली पर दिवाली स्पेशल बट हो नहीं पा है लाइक स्वीट्स का भी एक-दू रेशिपीज डालने वाली थी मैं माइस पेशल लाइक काजू पिस्ता वाला बट मैं नहीं डाल पारी थी मेरी मेरा गला पुरा खराब हो रखा था अभी भी मेरी आवाज क्लियर नहीं है फिर भी मैं साथ-ाथ दिन हो गए वीडियो नहीं डाले इसलिए मैंने आज यह कुकीज की वीडियो डाल दिये तो मैंने यहां पे फ्रूट्स एंड नॉट्स को किस बनाये थे बहुत ज़्यद़ा टेस्टी बनते हैं तो दिवाली स्पेशल आप इससे बना सकते हो असे को सब करें अक्षब कर सकते हो पहां सरी लोग घर पर विजिट करते हैं ज आप उनको 175 gram butter लिया है तो यह homemade butter है आप salted butter भी ले सकते हो unsalted भी ले सकते हो फिर यहाँ पर मैंने 125 gram आपको icing sugar लेना है तो icing sugar की जगह मैंने jaggery powder लिया है तो jaggery powder अब ले रहे हो तो आपको 150 gram लेना है और आप icing sugar ले रहे हो तो आपको 125 gram लेना है और इसको अच्छे से mix कर लेंगे फिर मैंने इसमें थोड़ से mix fruit essence भी राला है अब चिए तो mix करने के बाद भी राल सकते हो या पहले भी राल सकते हो तो इसको बीट करते जाएंगे चाहिए आप हैंड बीटर से कर सकते हो या फिर एलेक्टिक बीटर यूस कर सकते हो तो इसको light and fluffy होने तक थोड़ से mix करते जाना है तो यह थोड़ से कलर चेंज हो जाएगा लाइक कॉफी का मिक्शर हो जाता है वैसे बन जाएगा तो इसमें थोड़ से डाइंडिग्रेंस डालेंगे त तो इसको अच्छे से अम लोग रख देंगे और इसके में डालेंगे ड्राइंडिग्रेंस तो यहां पर मैंने कस्टर पॉड़ ले लिया है तो इसमें तो 20 ग्राम आप ले सकते हो तो आप 2 टेबल स्पून के इसाब से भी ले सकते हो फिर मैंने मिल्क पॉड़ डाला है मि रेसं में डाने में तो बेकिंग सोडा यहां ने में वान क Smash करना है तो कुकी थोड़ा साइस हो हो कि अपका क्रिस्पी बनेंगे और बेकिंग सोडा नाले से थोड़े से कम मतलब बहुत ज़दा क्रिस्पी नी बन पाते हैं लिकास फिर वह लाइक बहुत कभी-कभी हाड हो जाते हैं तो बेकिंग सोडा एंड बेकिंग पौर्ड दोनों इसमें डाला है ताकि वह क्रिस्पीनेस और सॉफ्टनेस दोनी बनी रह है रहा दैस है दिइब राइट फ्रूल सकते ऑपने चॉइस घंभ को दिल्टी नीच कन झाला है यहां चुन और सिक्षाल मीड़ा और सोत्पीं च।ूटी फूटी बेरिकें पिलिए ने बाताब ए술 करेंके महों स todd Nonis Endless के और मिहम हैं इसमें करें अ और सों सिरिक weeds लेए मैंने रिफाइन प्रोर यूस किया है अदरवाइस मैं हमेशा कुकीज ओट्स फ्लार का बनाती हूँ या फिर नॉर्मल यहों क्या आटेगा ही कुकीज बनाती हूँ अब इसको हलका है तो से स्पैचुला से मिक्स करने के लिए यह पूफेक्ली मिक्स हो जाएगा तो इसमें मिल्क की रिक्वायर्मेंट नहीं होती है अगर आपको थोड़ा गिला लग रहा है तो आप पाइपिंग बैक से पाइप केप करके भी बना सकते हो और आपको ज्याद मिल्क करने लिए मैंदा या अपने आप रिफैन फ्लोर अफ गहूं का आठा यूज कर सकते हो तो दोनों भी यूज थो तो मैं यह जा सारे कुकिज बना रही हो तो आपको थोड़ा सा बनाना है तो आप हाफ इंडिगरेंस ले सकते हो जो मैंने बनाया है उसका अज़ा इं तो लाइक दिवाली स्पेशिल में बना रहे हूं गैस के लिए जो भी आएंगे बहुत सरे लोग आते हैं मेरे घर पे इसके में ज्यादा कौंटिटी में बना रहे हूं पर मैंने एक और पार्शमिन पिपर ले लिया है और उसके उपर रग दिया है और इसको हलकी हाद उससे कोड़ा सा मोटा उतना हम कर सकते हैं फिर आप कुकी कटर से कट कर सकते हो या फिर किसी भी राउंड स्मॉल कटोरी होगी आपकी बाउल होगी उससे आप कट कर सकते हो सिंपली इसको लेते जाएंगे हम लोग और बेकिंग ट्रे में रखते जाएंगे बेकिंग ट्रे में ब बेक करना इसको या फिर 20-30 मिनित्स एक बार चेक कर सकते हो अगर आपको जलना नहीं चाहिए 20 मिनित्स के बाद आप एक बार चेक कर लेना अगर आपको लग रहा हो पिस्पुन से दिखा जाए तो 1 ती पूछ या फिर 12 तीस्पून यूज़ करते हो या फिर 1 टी स्पून तो इस जालनों भी डा ज्याद़ कोंटिटी में बना रहे हो इसको कुई कटर से कट कर लेंगे या फिर आपके पास कोई बीजाइनर कटर होगा तो आप उससे भी कर सकते हो अपने हिसाप से भी बना सकते हैं बहुत जदा बढ़ा नहीं है आप यहां पे में बना रही हूं चोटे चोटे बना रही हूं विकास गेट को सर्व करने के क्यां तो जब तक में तक आपन खक्लमक जब और दो घ्का लिएिव न करते हैं तो इतने इनडी इसमों में बहुत सारे में चले को कुकिव पने लिया हैं ऐसे में आपते हाद ओं से बहुत नहीं से रख सकते हो हुआ है महीं सब say आ रहुंट कर लिया था यह दो cause को पर तक कट कर लो तो जब तक मैं यहां पे ओवन प्री हीट होने के लिए रख दिया है मैंने और जितने बने थे एक ट्रे मेरे भर गए थे तो उनको मैंने फ्रीज में सेट होने के लिए रख दिया था तो आप देख सकते हो अराउंड 3 तीन बार मुझे बेक करना पड़ा था तीन बनके मेरे रेडी हो गए थे कुकेस तो इनको मैंने तो इनको मैंने स्टांड में रख दिया था ठंडा होने के लिए अच्छे से जब एक तम थंडे हो जाएंगे तो आप देख सकते हो कितने किस्पी बने तो ओवन को 10 मिट के लिए प्री हीट करना है 140 डिग्री या 160 तो मैंने 160 डिग्री वाला था वह परफेक्ट बना था तो आप भी अगर बेक करोगे तो 160 डिग्री पे 20 मिनिट के लिए करना अगर आपका ओन ज्यादा ही हो जाता है या फिर जल्दी हीट हो जाता है तो आप 18 मिन तक कि भी बेक कर सकते हैं तो तो जली से वीडियो को